हेलो एब्रिवन कैसे हैं आप लोग आज मैं आपके सब सेयर करने जारी हूँ मैंगो स्टफ आइस्क्रीम तो उसके लिए हमने दो बड़े साइज का मैंगो लिया है ता क्रीबन मैंगो हमारा हाफ केजी यानी पाथ सो ग्राम है तो बस उसे हम उपर से कट कर लेंगे और कट करने के बाद इसे नाइफ के साहरे बिलकुल अच्छे से होल करते हुए हम इसके अंदर के सिट्स को निखा लेंगे फ्रेंस ये आइस्क्रीम काफी टेस्टी लगता है त्यान रहे जो मैंगो हम लेंगे वो पूरी तरह से पकी नहीं होनी चाहिए और नहीं अंदर से कच्छा होना चाहिए क्योंकि अगर पका होगा तो फिर नाइफ के साहरे अगर हम इसके सिट्स निकालेंगे तो उसका इसके इन भी फट जाएगा अग अच्छा होगा तो सिट्स निकालने में बहुत ज़ादा थिक्कत होगा तो बस बिलकुल अच्छे से इसके हम सिट्स को निकाल लिए हैं और इसे एक बाउल में हम रख देंगे छोटे साइच का ही बाउल लेंगे ताकि मैंगो हमारे अच्छे से खड़े रह पाए उसने और जो भी एक्स्ट्रा मैंगो के अंदर से था इसे छोटे चोटे टुक्रों में हम कट कर लेंगे इस स्पून के सारे इसे भी हम मैंगो के अंदर एड़ कर देंगे यह आईस्क्रीम खाने में जितना स्वाधिस्ट लगता है देखने में उससे कहीं ज़्यादा प्यारा देखता है तो बस यह पुरी तरह से रेडी हो गया है इसे अब हम 10-15 मिनट के लिए या फिर जब तक हम स्टफ त्यार करेंगे तब तक इसे हम फ्रीजर में रख देंगे ताकि यह पुरी तरह से सेट हो जाए यहां हमने एक कप मिल्क लिया है मिल्क हमारा बिल्कुल डूम टेम्परेच में रखा हुआ होना चाहिए इसमें हम दो चमच मिल्क पॉडर एड़ करेंगे यह पुरी तरह से ऑप्सनल है अगर आपके पास मिल्क पॉडर नहीं तो यहां पर मिल्क का आप क्रीम भी ले सकते हैं और इसमें एक चमच हम कस्टड पॉडर लिये वो भी बनिला फ्लिवर क बिल्कुल अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें एक भी लंक्स ना रह जाए तो बहुत अच्छे से मिक्स कर लिये और मिक्स करने के बाद इसे हम थोड़ा थोड़ा करके मिल्क में आड़ करेंगे एक ही बार बिल्कुल आड़ नहीं करेंगे नहीं तो यह अभी टेक्शर में ना बदल जाए तो बस देखिए ये अच्छे से गाड़ी होने लगी है अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे इसे अब ठंदा होने के लिए एक बाउल में निकाल देंगे एक बाउल में निकाल के जब तक ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब तक इसे हम stuff नहीं करेंगे, तो बस बिलकुल अच्छे से ये ठंडा हो गया है, अब हम अपने mango को निकाल के लाएंगे, जो हमने freezer में रखा था, mango भी बिलकुल अच्छे से से सेट हो गया है, अब ये spoon के सारे, इसमें जो हमने स्टेफ त्यार किया है कस्टर्ड मिल्क तो बस इसके अंदर हम एड़ करेंगे एड़ करने के बाद इसके उपर के कभर को अच्छे तरह से लगातेंगे और पिल्कुल अच्छे से इसे अब हम क्लेन कर लेंगे अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो प्रेजी से सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को प्रेज जरूर कर लिजेगा ताकि नई वीडियो आप तक जाती रहेंगे तो बस इसे अब हम फ्रेजर में रख देंगे और 5-6 घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे तो बस 5-6 घंटे हो गए है फ्रेंस इसे अब हम फ्रेजर से निकालेंगे और निकालने के बाद इसे हम अच्छे से उपर के पिल्स को निकाल देंगे तो जो potato छिलने वाले होते हैं तो बस उससे हम इसके उपर का pills को अच्छे से निकाल लेंगे आप चाहे तो knife के सहारे भी इसके उपर के pills को निकाल सकते हैं तो बस पुरी तरह से same process के according हम दोनों का pills को निकाल लेंगे अब इसे knife के सहारे हम बिल्कुल slice size में इसे cut कर लेंगे ताकि जो इसके अंदर का stuff है वो पुरी तरह से देखे तो बस इसे हम छोटे-छोटे slices में cut करके serve कर देंगे friends इसकी taste इतनी लाजबाब है कि अगर आप एक बार घर पे बना दिये तो बार-बार आप बनाना चाहेंगे तो बस खाने में जितना स्वादिस्ट है देखने में उतना ही प्यारा दिख रहा है friends वीडियो अगर पसंद आया होगा तो प्लीज आप एक लाइक जरूर कर दीजेगा